बात करने के लिए लॉग इन करें www.astrotak.com नमस्कार बहुत स्वागत है आपका आप देख रहे हैं चाल चक्र और मैं हूँ आपके साथ छेलेंदर पांडे अप्रैल का महीना शुरू हो रहा है और आज के हम अपने कारिक्रम में आपको बताएंगे कि अलग अलग राशी के लोगों के लिए अप्रैल का महीना कैसा रहने वाला है इस महीने की खास बातें क्या हैं और इस महीने की गरह स्थितियां कैसी रहने वाली है ये जानते हैं कि अप्रैल के महीने में गरहों की स्थिति कैसी रहने वाली है देखिए अप्रेयल के महीने की शुरुवात हो रही है व्रिश्चिक लगन में ये जो व्रिश्चिक लगन है न वैसे तो इस्थिर है स्वभाव से लेकिन चंद्रमा यहां अनकमफर्टेबल होता है इसलिए मानसिक रूप से मन के लिहाज से देखें तो ये महीना बहुत अच्छा नहीं दिख रहा है एक कारण ये भी है कि इस दिन चंद्रमा तुला राशी में विद्यमान है इस महीने की शुरुवात हो रही है चंद्रमा कमजोर स्थिती में है तुला राशी में है तुला राशी में चंद्रमा मजबूत नहीं होता सूर्य शुक्र की गुरु शनी की और राहु मंगल की युती है सूर्य शुक्र एक साथ हैं गुरु शनी एक साथ हैं और राहु मंगल भी एक साथ हैं इस महीने की शुरुवात में और उसमें भी अगर आप देखें तो शुक्र इस महीने के मध्य तक अस्त रहेंगे, यानि शुक्र का मतलब होता है सुख, हैपिनेस, जो सुख वाला पार्ट है, जो हैपिनेस वाला पार्ट है, इस महीने के मध्य तक कमजोर रहेगा, महीने के आरंभ में ही पांच तारीख को रात में ही ब्रिहस्पती का राशी परिवर्तन हो जाएगा ब्रिहस्पती मकर राशी से निकल करके कुम्भ राशी में प्रवेश कर जाएंगे तो ये महीना बड़े बदलावों का महीना साबित होने वाला है और जहां तक देखें तो पहले 15 दिनों में जो हैपिनेस है जो आनन्द वाला पार्ट है वो पूरी दुनिया में कम रहेगा हाला कि ब्रिहस्पती के राशी परिवर्तन से देश दुनिया के लोगों को काफी लाब होता हुआ दिखाई देगा अब ये जानते हैं कि अप्रेल के महीने में देश दुनिया का हाल कैसा रहने वाला है देखें राजनेतिक और सामाजिक रूप से अगर देखें तो शुरुवाती 15 दिनों में इस्थितियां बहुत अच्छी नहीं है इस माह के आरंब में राजनेतिक समस्याएं बढ़ेंगी पॉलिटिकली बहुत सारी चीजें बदलेंगी और अनेक राज्यों में इस महीने सत्ता परिवर्तन हो सकता है खासतोर से जो पश्चिम के राज्ये हैं जैसे महराश्ट्र है या मध्य भारत है मध्य प्रदेश है इन जगहूं पे सत्ता परिवर्तन होने की संभावना इस म अारोसी देशों के साथ विवाद जैसी नौबत इस महीने में भी बन सकती है। उस महीने में भी आ सकती है। और इस महीने आतंकवादी घटनाओं और बड़ी दुरहतनाओं के होने के योग भी बनते हैं। इस महीने टेररिस्ट एक्टिविटीज से वायुयान की बड़ी दुरगटना ट्रेन की बड़ी दुरगटना इस तरह की संभावना इस महीने में दिख रही है